Hello friends, welcome to genius GK stars. Friends, आज इस वीडियो में हम मॉडर्न हिस्ट्री का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक मुस्लिम लीग से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यदि आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता तो आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन ए 1906 में। देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी। आगा खान ढाका के नवाब सलीमुल्लाह और नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में की गई थी और आगा खान मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष थे और मोहम्मद अली जिन्ना ये 1913 में मुस्लिम लीग में शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी सर आगा खान। देखिए, मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष सर आगा खान को 1908 में मुस्लिम लीग के स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? सही आंसर है ऑप्शन बी नवाब सलीमुल्लाह खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन सी ढाका में। देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना ढाका में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग का मुख्य उद्देश्य क्या है? सही आंसर है ऑप्शन बी। देखिए, मुस्लिम लीग का मुख्य उद्देश्य है मुसलमानों के राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन सी कराची में। देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में ढाका में की गई थी और 1907 में इसका वार्षिक अधिवेशन कराची में हुआ था और 1908 में इसका अधिवेशन अमृतसर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लखनऊ समझौता 1916 किसके बीच हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन ए। देखिए, लखनऊ समझौता 1916 यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने अलग मतदाता सूची की मांग की? सही आंसर है ऑप्शन बी 1909 में। देखिए, 1909 में मार्ले मिंटो सुधारों की एक मुख्य विशेषता यह थी कि उन्होंने जमींदारों और मुसलमानों के लिए अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्र शुरू किए थे और वायसराय की कार्यकारी परिषद केवल एक भारतीय सदस्य का चुनाव करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1906 में मिंटो ने शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की डैश।
सही आंसर है ऑप्शन ए, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग का किस अधिवेशन में सक्रिय योगदान था? सही आंसर है ऑप्शन सी, खिलाफत आंदोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुसलमान यदि खुश है और संतुष्ट है तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, यह किसने लिखा? सही आंसर है option C, W W Hunter ने। देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने अपनी पुस्तक द इंडियन मुसलमान में लिखा था कि मुसलमान यदि खुश है और संतुष्ट है तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? सही आंसर है ऑप्शन बी, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। देखिए 1909 इस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक सामुदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली लागू की गई थी और साथ ही मुसलमानों को प्रतिनिधित्व के मामले में विशेष रियायत दी गई थी और उन्हें केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषद में जनसंख्या के अनुपात में अधिक प्रतिनिधि भेजने का अधिकार दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाहौर प्रस्ताव 1940 का मुख्य उद्देश्य क्या था? सही आंसर है ऑप्शन सी। देखिए लाहौर प्रस्ताव 1940 का मुख्य उद्देश्य था एक अलग मुस्लिम राज्य की स्थापना करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाहौर प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन सी। देखिए लाहौर प्रस्ताव यह चौधरी रहमत अली के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1940 में लाहौर में आयोजित मुस्लिम लीग के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? Mohammad Ali Jinnah. Next question, Muslim league के किस नेता ने पाकिस्तान के विचार को सबसे पहले प्रस्तुत किया था? सही आंसर है ऑप्शन बी, चौधरी रहमत अली के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने कांग्रेस से अलग होकर अपनी स्वतंत्रता मांग की थी? सही आंसर है ऑप्शन ए, 1940 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? Option B, Lord Minto. 1905 1910 Muslim league की स्थापना के समय वह भारत का वायसराय था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? सही आंसर है ऑप्शन सी, मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा। देखिए, मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन 1940 लाहौर प्रस्ताव का एक औपचारिक बयान था, जिसमें एक अलग मुस्लिम राज्य के निर्माण की मांग की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए डायरेक्ट एक्शन का निर्णय लिया? सही आंसर है ऑप्शन सी 1946 में। देखिए, डायरेक्ट एक्शन डे 16 अगस्त 1946 का वह दिन था जब अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने भारत से ब्रिटिशों के बाहर निकलने के बाद एक अलग मुस्लिम मातृभूमि के लिए सीधी कार्रवाई करने का फैसला किया गया था और 1946 के कलकत्ता हत्याकांड के रूप में जाना जाता है और यह देशव्यापी सांप्रदायिक दंगों का दिन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग का सबसे महत्वपूर्ण योगदान किस आंदोलन में रहा? सही आंसर है ऑप्शन बी, पाकिस्तान आंदोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में जिन्ना ने डिवाइड एंड क्विट का नारा दिया था? सही आंसर है ऑप्शन सी, कराची अधिवेशन 1943 में। देखिए, मुस्लिम लीग के कराची अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने फूट डालो और छोड़ो का नारा दिया था, यानी डिवाइड एंड क्विट का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग ने 1946 के कैबिनेट मिशन योजना को क्यों अस्वीकार किया था? सही आंसर है ऑप्शन ए। देखिए, मुस्लिम लीग ने 1946 के कैबिनेट मिशन योजना को अस्वीकार किया था क्योंकि इसमें भारत का विभाजन शामिल नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था हम मुस्लिम एक राष्ट्र और एक अलग राज्य के बिना हमारा कोई भविष्य नहीं है? सही आंसर है ऑप्शन ए, मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने मुस्लिम लीग के लिए पहली बार दो राष्ट्र सिद्धांत प्रस्तुत किया था? सही आंसर है option C, sir Syed Ahmad Khan ने। देखिए, दो राष्ट्रों के सिद्धांत यानी टू नेशन थ्योरी का वास्तविक जनक सैयद अहमद खान को माना जाता है और बाद में मोहम्मद अली जिन्ना ने सबसे पहले मुखर और तौर पर मोहम्मद अली जिन्ना ने सबसे पहले मुखर तौर पर इसकी वकालत की थी। हालांकि ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार पहली बार मुसलमानों के लिए अलग देश पाकिस्तान की मांग मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लखनऊ समझौता किसने हस्ताक्षरित किया था?
सही आंसर है ऑप्शन बी। देखिए, लखनऊ समझौता हस्ताक्षरित किया था बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना ने। और जब लखनऊ समझौता हुआ था तब उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो उस समय भारत के वायसराय थे Lord Chelmsford. Next question, Muslim league ने भारत विभाजन के लिए किस आयोग का समर्थन किया था? सही आंसर है ऑप्शन डी, माउंटबेटन योजना का। देखिए, विभिन्न चर्चाओं के बाद 3 जून उन्नीस को माउंटबेटन ने भारत के विभाजन की योजना बनाने का फैसला लिया था और इसे माउंटबेटन योजना के नाम से जाना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग के किस नेता को पाकिस्तान का जनक कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, मोहम्मद अली जिन्ना को। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.